हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कि बॉलीवुड कैसे हमारे इमोशंस के साथ खेल रहा है। इस वीडियो को पूरा देखना ताकि आप भी बॉलीवुड की इस चाल में ना फंस सको। वैसे मैंने डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, वहाँ पर हम लकी विनर्स को कैश प्राइज़ दे रहे हैं। अगर आप भी कुछ कैश प्राइज़ जीतना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि ये वीडियो हेट स्प्रेड करने के लिए बिल्कुल भी नहीं है, ये सिर्फ मेरा ओपिनियन है जो कि बॉलीवुड पर है। अच्छा, आप लोग एक बात बताओ, आप लोगों ने नोटिस किया कि पिछले कुछ दिनों से हमें ज़्यादातर भगवान के ऊपर बनी मूवीज़ या उनकी लाइफ से जुड़ी हुई मूवीज़ ही देखने को क्यों मिल रही हैं? जैसे अभी रिसेंटली ब्रह्मास्त्र मूवी और अब Adipurush मूवी आने वाली है। देखो भाई, बात बिल्कुल क्लियर है, boycott bollywood और boycott bollywood movies अभी ये ट्रेंड पर है। बड़ी से बड़ी मूवीज़ भी इस टाइम पर नहीं चल पा रही हैं, जैसे कि लाल सिंह चड्ढा। वैसे तो इस बात का आइडिया बॉलीवुड को पहले से ही लग गया था, क्योंकि 2013 और 14 से कुछ मूवीज़ के boycott होने का ट्रेंड स्टार्ट हो गया था और जो टाइम के साथ स्पीड पकड़ता गया। और इस बात को ध्यान में रखते हुए कुछ मूवी मेकर्स ने दिमाग लगाया कि लोग मूवीज़ का boycott कर रहे हैं क्योंकि वो लोग उस मूवी से कनेक्ट नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि जो भी मूवीज़ फिल्म मेकर बना रहे हैं उनकी स्टोरी बिल्कुल ही अननोन होती है व्यूअर्स के लिए, जिसकी वजह से व्यूअर्स ईजिली मूवी का boycott कर देते हैं। तो इसी बात को ध्यान में रखकर कुछ मूवी मेकर्स के दिमाग में ये बात आई कि क्यों ना गॉड से रिलेटेड मूवीज़ बनाई जाए, और इंडिया में तो भगवान की भक्ति करने वाले लोग भरे पड़े हैं, तो ऐसे में अगर कोई श्री राम जी से जुड़ी मूवी बनाएगा तो लोग उसका boycott नहीं करेंगे। और यहीं से शुरू हुआ भगवान के ऊपर मूवीज़ बनाने का सिलसिला। अब आप लोग कहोगे कि दो ही तो मूवीज़ बनी है भगवान के ऊपर, पर ऐसा नहीं है। ये तो सिर्फ वो मूवीज़ हैं जो रिलीज़ हो चुकी हैं या रिलीज़ होने का अनाउंसमेंट हो चुका है, बट अभी कुछ मूवीज़ का प्रोडक्शन होना बाकी है। और वैसे भी इस टाइम पर कई सारे हीरो हीरोइंस का भी boycott हो रहा है, जिसकी वजह से इस टाइम हर एक एक्टर और एक्ट्रेस इस तरह की मूवीज़ में पार्ट लेना चाह रहे हैं। मैं आपको कुछ अपकमिंग मूवीज़ के बारे में बता देता हूँ, जैसे दीपिका पादुकोण की द्रौपदी मूवी आ रही है, विकी कौशल और सारा अली खान की द इमोर्टल अश्वत्थामा मूवी आ रही है, अक्षय कुमार की राम सेतु मूवी आ रही है, और अभी दो मूवीज़ और आने वाली हैं जैसे रामायणा और महाभारत, जिनकी स्क्रिप्ट पर अभी भी काम चल रहा है। वैसे इंडिया में एक बात तो तय है कि अगर आपको मूवीज़ को हिट कराना है तो मूवीज़ में कुछ ऐसा कर दो कि कंट्रोवर्सी क्रिएट हो जाए। बस फिर क्या, कंट्रोवर्सी जितनी ज़्यादा होगी इनडायरेक्टली उस मूवी का उतना ज़्यादा प्रमोशन हो जाएगा, वो भी बिना पैसा खर्च किए।
अब Adipurush मूवी में रावण के कैरेक्टर को ही देख लो, रावण कम और मुगलों का राजा ज़्यादा लग रहा है। ऐसा नहीं है कि मूवी मेकर्स और उनकी टीम को पता नहीं है कि रावण का लुक कैसा होना चाहिए, ये तो बस जानबूझकर किया गया है क्योंकि अगर सब कुछ परफेक्ट होगा तो मूवी में कंट्रोवर्सी कैसे होगी। सोचो ज़रा, भगवान के ऊपर बनी मूवी जिसका कोई boycott नहीं करेगा और थोड़ी सी कंट्रोवर्सी से फ्री मार्केटिंग भी अगर मिल जाए तो मूवी को हिट होने से कौन रोक सकता है। फिल्म मेकर सोचते हैं कि हम इंडियन व्यूअर्स तो बेवकूफ़ हैं, भगवान के नाम पर कोई भी मूवी दिखा दो हम सब देख लेंगे। पर अब टाइम आ गया है कि हम उन्हें ये बताएं कि ऐसा नहीं है, ये लोग हमारी सोच और इमोशन को इस तरह से मैनिपुलेट नहीं कर सकते। अगर हमें किसी का boycott करना है तो हम करेंगे। मैंने अपनी लास्ट वीडियो में Adipurush मूवी का जिक्र किया था, जहां मैंने बोला था कि अभी सभी लोग पैसे जोड़ना शुरू कर दो क्योंकि Adipurush मूवी आ रही है जो कि श्री राम की लाइफ पर बेस्ड है, उसे देखने ज़रूर जाना है। ये लाइन मेरी नहीं है, बल्कि ये बात ये मूवी मेकर्स के दिमाग में है कि गॉड से रिलेटेड मूवी आएगी तो लोगों के मन में यही बात चलेगी कि इस मूवी को ज़रूर देखने जाना है क्योंकि ये हमारे भगवान की लाइफ पर बेस्ड है। और यही बात मैंने इनडायरेक्टली अपनी लास्ट वीडियो में भी बोला है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो अभी एंड स्क्रीन पर वो वीडियो आपको देखने को मिल जाएगी, वहाँ से आप उस वीडियो को देख सकते हैं। और हम लोगों की एक प्रॉब्लम और भी है कि हमें जिस काम को करने से मना किया जाता है हम वही काम ज़रूर करते हैं जिसका फिल्म मेकर सबसे ज़्यादा फ़ायदा उठाते हैं। और हमें पता है कि मूवी विजुअली कैसी होने वाली है, पर फिर भी हम में से बहुत से लोग इसे देखने को ज़रूर जाएंगे क्योंकि उन्हें ये जानना है कि इस मूवी में और ऐसा क्या-क्या है जो बेकार है या जो ट्रेलर में नहीं दिखाया गया। फिल्म मेकिंग एक बिजनेस है और फिल्म मेकर्स बिजनेसमैन। प्रॉफिट कमाने के लिए एक बिजनेसमैन कुछ भी कर सकता है, यहाँ तक कि आपके इमोशंस के साथ भी खेल सकता है। मैं ये बिल्कुल नहीं बोल रहा हूँ कि फिल्म मेकर्स ईवल हैं, बस ये बताना चाहता हूँ कि कुछ फिल्म मेकर्स हम लोगों के इमोशंस का फ़ायदा उठाकर पैसा कमा रहे हैं, उनसे अवेयर रहो। बाकी हर फिल्म बेकार नहीं होती, कई फिल्म हैं जो बॉलीवुड ने बहुत अच्छी दी हैं और मैं उन मूवीज़ को कई बार देख चुका हूँ। बस इतना याद रखो कि जो लोग आपके इमोशंस का फ़ायदा उठा रहे हैं उनसे बचकर रहो। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दो। आपके क्या व्यूज़ हैं इस वीडियो के बारे में कमेंट करके ज़रूर बताओ। अगर आपको लगता है कि ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव है और आप हमारा साथ देना चाहते हैं अवेयरनेस फैलाने में, तो इस वीडियो को अपने सभी सोशल मीडिया ग्रुप्स में फॉरवर्ड कर दो। और ऐसे ही वीडियोस को और देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लो। और हाँ, वैसे मैंने डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दिया है जहां पर हम सभी लकी विनर्स को कैश प्राइस दे रहे हैं। टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लो ताकि आप भी कुछ कैश प्राइस जीत सको। अब मैं आपसे मिलता हूँ अपने अगले।